सो गाईस दीखें यहापे मैं PC के स्क्रिन पे आचकों हूँ तो एक tob backup आपका यहापे चालू हो जाएगा और यहापे थोड़े ही समय में यह एक्स्ट्रेक्ट होके आपके सामने एक folder आ जाएगा आपने simply इस folder को अब open करना है guys देख सकते हूँ यहाँ पर अभी extracting चल रहा है तो आप ध्यान से यहाँ पूरा step follow कीजेगा आप बीच में वीडियो को पॉज भी कर सकते हो अगर आपको कहीं से पता नहीं चलता है आपके सामने इस तरह का folder आएगा अब आपने इसे open करना है इसकी अंदर एक setup.bat नाम से एक file होगी जिसकी उपर मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो क्लिक कर रहा हूँ आपके सामने setup.bat file होगी इस पे click करना है आपने double click करना है आपके सामने इस तरह का interface आएगा अब आपने यहाँ पे अपने keyboard से enter press करना है और उसके बाद आपका यहाँ पे extracting का process चालू हो जाएगा अब आपका यह पूरा game इसी folder के अंदर install होने जा रहा है गाइज इस process में आपका copy समय लग सकता है लगबग यहाँ पे 10 से 15 मिंट लग सकते हैं तो आपने सही से इसे extract होने देना है आपने अपना PC यहीं पे छोड़ देना है और आपने अपना कुछ भी काम कर लेना है तब तक जब तक पूरा install नहीं हो जाता इसके बाद यहाँ पे आपको एक और pop-up आएगा उसमें आपको यहाँ पे green color का एक pop-up आएगा आपको फिर से बोलेगा press to enter की फिर आपका यहाँ पे पूरा game इंस्टॉल हो जाएगा तो guys यहाँ से आगे मैं थोड़ा सा fast forward करने वाला हूँ और आगे मैं आपको पूरा step बताने वाला हूँ सो guys देखिए अभी भी installing का process चर रहा है आपके सामने इस तरह का एक pop-up आएगा अब आपको यहाँ पे direct x इंस्टॉल करना पड़ेगा तो आप इसे यहाँ पे इंस्टॉल कर दीजेगा जैसे मैं कर रहा हूँ सेम इसी तरह से इंस्टॉल करना है guys आपने उसके बाद guys अब आपको यहाँ पे एक इस तरह का green pop-up आएगा देखे guys जैसा की मैंने बताया था अब आपने press to enter करना है अब आपका पूरा game इस folder के अंदर install होके आ चुका है अब आपके desktop पे भी game का icon बन गया है देखे अब मैं इस icon पे click करता हूँ और जैसी मैं click करूँगा तो आपके सामने यहाँ पे game हो जाएगा start guys अगर आपको फिर भी game में कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं आपका भाई वीने आपको यहाँ पे पूरी help provide करेगा तो guys देखे यहाँ पे game पूरी तरह से install होके आ चुका है अब आप यहाँ पे इस game को play कर सकते हैं और guys यहाँ पे मैं आपको बता दूँ आप इस game को multi player खेल नहीं सकते हैं क्योंकि guys यह crack game है आपको यहाँ पे multi player का option नहीं मिलेगा बाकी game आपका बहुती शांतार चलेगा बहुती अच्छे से चलेगा game में आपको कोई भी cut scene देखनों को नहीं मिलेगा पूरे के पूरे mission और पूरे sound मिलता है so guys मिलते हैं अगली video पे तब तक आप game को enjoy कर लीजीगा